Hello everyone, welcome to Adda 24/7। मैं हूं अंकित चौधरी और इस सेशन में मैं आपके साथ बात करने वाला हूं BPSC एग्जाम के बारे में। बच्चे, BPSC एग्जाम आप में से ज़्यादातर लोगों को मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं ये पता होगा कि 67th BPSC exam जो है उसका नोटिफिकेशन आया था, पिछले महीने ही आया था। और हाँ, मैं आपको ये इन्फॉर्मेशन दे दूं कि उसे एक्सटेंड कर दिया गया है। एग्जाम पहले आपका 12 दिसंबर को होने वाला था बच्चे, ट्वेल्थ ऑफ दिसंबर, बट अब उसको पोस्टपोन कर दिया गया। अब ये एग्जाम होगा आपका 23 जनवरी को, ठीक है। तो 23 January को आपका एग्जाम होने वाला है और क्योंकि एग्जाम की डेट को एक्सटेंड कर दिया गया, आगे बढ़ा दिया गया प्रीलिम्स की डेट को, इसी वजह से जो आपकी फॉर्म भरने की जो डेट है उसको भी आगे बढ़ा दिया गया है। और अब ये फॉर्म जो है ये आपका 19 नवंबर तक भरा जा रहा है। तो जल्द से जल्द अगर आपने फॉर्म नहीं भरा है BPSC का तो सबसे पहले यार जल्द से जल्द अपना फॉर्म जो है BPSC का वो फिल कर लो। फॉर्म फिल करने की लास्ट डेट नजदीक आ रही है, नाइनटीन्थ ऑफ नवंबर तक आपको फॉर्म फिल करने दिया जाएगा। इस महीने फॉर्म फिल हो रहा है, अभी तक नहीं किया तो जल्दी जल्दी कर लो। और हाँ, वैकेंसी की अगर मैं बात करता हूं, 726, 726 वैकेंसीज जो है वो निकाली गई है। इनिशियली, इनिशियली लगभग 550 वैकेंसी थी, लगभग 550 वैकेंसी थी, लेकिन अब उसको बढ़ा दिया गया है, 726 वैकेंसी जो है वो हो गई है। और किसी भी स्टेट PCS एग्जाम में अगर 700 प्लस वैकेंसी आती है तो ये अपने आप में बहुत बड़ा नंबर होता है बच्चे। यूपीएससी का जो एग्जाम हुआ था उसमें ही 761 वैकेंसी थी, पूरे देश में यूपीएससी का जो एग्जाम था उसमें 761 थी, यहां पर तो 726 वैकेंसी एक स्टेट ही आपको प्रोवाइड कर रहा है। तो गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, जो जो बच्चा पीसीएस में सिलेक्ट होना चाहता है, जो जो एसडीएम डीएसपी लेवल की रैंक अचीव करना चाहता है लाइफ में, उसके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। जल्द से जल्द फॉर्म फिल कर दो। और ये जो वैकेंसी है इसमें से एक सीट ही चाहिए आपको ऑफिसर बनने के लिए, वो सीट अपनी कर लो। लास्ट डेट जो है मैंने आपको बता दिया, एक्सटेंड हो गई है। मैं आपको थोड़ा सा और बता देता हूं। रजिस्ट्रेशन अब होंगे आपके 19 नवंबर तक, पहले 5 नवंबर तक थी वो डेट, अब नाइनटीन्थ ऑफ नवंबर तक उसे एक्सटेंड कर दिया गया है। तो फॉर्म अभी ओपन है। जो जो बच्चा, मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, जो जो बच्चा पीसीएस एग्जाम देने का इच्छुक है, ऑफिसर बनना चाहता है, एसडीएम डीएसपी जैसी पोस्ट को अचीव करना चाहता है, वो ये एग्जाम जो है दे सकता है, उसमें बैठ सकता है। तो 19 नवंबर तक फॉर्म फिल किए जा रहा है। और एग्जाम की डेट कब है? एग्जाम की डेट है आपकी 23 जनवरी। तो आपका प्रीलिम्स का एग्जाम, प्रीलिम्स पहली स्टेज होती है पीसीएस एग्जाम की, वो जो होगा वो 23 जनवरी को होने वाला है। यहां पर इसी को टारगेट करते हुए हम बैच लेकर आए हैं। हमारा सिक्सटी सेवेंथ BPSC बैच है। बैच बच्चे आपका 10 नवंबर जल्दी से शुरू होने वाला है, परसों ही बैच शुरू होने वाला है, कल बैच शुरू होने वाला है इनफैक्ट। तो 10 नवंबर से बैच जो है आपका स्टार्ट हो जाएगा। जल्दी जल्दी एडमिशन ले लीजिए। बैच की टाइमिंग्स की अगर मैं बात करता हूं, 7 से 10, सुबह 7 बजे से 10 बजे तक आपकी क्लासेस लाइव चलने वाली है। 300 घंटे से ज्यादा की लाइव क्लासेस हैं। टीचर्स के साथ आप इंटरेक्ट कर सकते हो, जो भी आपके डाउट है आप वो क्लियर कर सकते हो। कई बच्चों को ये होगा कि भाई पीसीएस का एग्जाम जो होता है इसकी कोचिंग बहुत महंगी होती है, तो बैच कितने का होने वाला है। बैच जब आप जाओगे अड्डा की वेबसाइट पर तो आपको दिखाई देगा दस हजार रुपए का।
दस हजार रुपए का बच्चा आपको दिखाई देगा बैच, लेकिन दस का पड़ेगा नहीं। क्यों नहीं पड़ेगा? क्योंकि आपके पास है कोड, कोड है वाई तीन सौ पैंसठ। जब आप वाई तीन सौ पैंसठ को अप्लाई करोगे तो आपको 77% का डिस्काउंट मिल जाएगा और ये पूरा प्रीलिम्स का आपका पूरा का पूरा जो बैच है ये आपको पड़ेगा केवल दो हजार तीन सौ रुपए का। तो दो हजार तीन सौ रुपए में अपनी पूरी प्रीलिम्स की तैयारी आप हमारे साथ कर सकते हो, लेकिन कब? जब आप कोड यूज करोगे वाई तीन सौ पैंसठ। और बैच शुरू हो रहा है, मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, बैच शुरू हो रहा है दस नवंबर से, कल से बैच शुरू हो जाएगा। जो जो बच्चा तैयारी कर रहा है पीसीएस की, नहीं समझ में आ रहा है कि भाई तैयारी कहां से शुरू की जाए, कैसे अपने सब्जेक्ट जो है उनको कवर किया जाए, तेईस जनवरी तक कोर्स कैसे कंप्लीट होगा, आप हमारे साथ बैच में जुड़ जाइए, आपका सारा कोर्स एक्सपर्ट गाइडेंस में हम कवर कराएंगे। यहां पर मैंने आपको बता ही दिया है, वैकेंसी जो है अब इंक्रीज हो गई है, सात सौ छब्बीस वैकेंसी है, सात सौ छब्बीस वैकेंसी गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। जल्दी जल्दी एग्जाम जो है उसमें बैठो और देखो वैकेंसी है कहां कहां। आपकी बिहार एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस जो आपकी एसडीएम रैंक होती है, एसडीएम रैंक होती है वो इसी विभाग में होती है, तो आप एसडीएम बन सकते हो, पेपर क्लियर कर लोगे तो उसी को टारगेट करते हुए हम लेकर आए हैं। अब अगर यहां पर मैं बात करूं एज लिमिट की कि भाई एज लिमिट कितनी है, बच्चों को ये होता है कि भाई एज लिमिट कितनी है, क्या एजुकेशनल क्वालिफिकेशन चाहिए, जो जो बच्चा फॉर्म भरना चाहता है मैं उसे थोड़ी सी इंफॉर्मेशन दे देता हूं। एज लिमिट आपकी ये मान के चलो आपकी बीस साल से लेकर लगभग लगभग चालीस साल तक है। अलग अलग पोस्ट के लिए, अलग अलग सर्विसेज के लिए एज में अलग अलग क्राइटेरिया दिया गया है। जैसे यहां पर एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर, अभी मैंने आपको एसडीएम रैंक के बारे में बताया, ये है आपके एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर, प्रशासनिक अधिकारी। प्रशासनिक अधिकारियों के लिए मिनिमम एज रखी गई है बाईस साल और मैक्सिमम रखी गई है सैंतीस। बट हाँ, अलग अलग कैटेगरीज को रिजर्वेशन प्रोवाइड किया जाता है तो वहां पर एज में रिलैक्सेशन होता है। तो जैसे अगर बात करोगे बैकवर्ड क्लासेस हो गई, फीमेल हो गई, उनको चालीस साल तक वो दे सकती है। एससी एसटी कम्युनिटी के लिए ये एज है बयालीस साल। तो यहां पर आप देख सकते हो अलग अलग एज क्राइटेरिया है अलग अलग डिपार्टमेंट्स को देखते हुए। एग्जाम कैसा होता है, देखो बहुत सारे बच्चों को ये नहीं पता एग्जाम होता कैसा है। ये एग्जाम जो होता है ना, पीसीएस का एग्जाम अगर मैं बात करता हूं, BPSC पीसीएस का जो एग्जाम है, ये तीन स्टेजेस का एग्जाम होता है बच्चे, तीन चरण का, प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू। ये जो बैच हम लेकर आए हैं, ये हम टारगेट कर रहे हैं प्रीलिम्स का एग्जाम जो आपका तेईस जनवरी को होने वाला है। तेईस जनवरी को जो बच्चे आपका एग्जाम होने वाला है वो प्रीलिम्स का ही एग्जाम है और उसी को टारगेट कर रहे हैं इस बैच में। अभी जो प्रीलिम्स का एग्जाम होता है, ये जो प्रीलिम्स का एग्जाम होता है, हाँ और भी बहुत सारे बैचेस है, अगर आप उत्तराखंड पीसीएस देना चाहते हो तो आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हो, मध्य प्रदेश के लिए ये वाला बैच है। बस ये ध्यान रखना, जब भी ज्वाइन करोगे, जब भी ज्वाइन करोगे कोड लगा लेना वाई तीन सौ पैंसठ, जिससे आपको बच्चे सतहत्तर परसेंट का डिस्काउंट मिल जाए। अब देखो अगर मैं बात करता हूं PCS BPSC एग्जाम की, स्पेसिफिकली BPSC की अगर मैं बात करता हूं, BPSC एग्जाम जो है इसकी पहली स्टेज क्या है, प्रीलिम्स। ठीक है, पहली स्टेज क्या है, प्रीलिम्स। प्रीलिम्स में बच्चे होता है एक पेपर, कितना पेपर, एक पेपर। पेपर में कितने क्वेश्चन आते हैं, एक सौ पचास, एक सौ पचास क्वेश्चन आते हैं। हर क्वेश्चन आपका एक नंबर का होने वाला है, तो डेढ़ सौ नंबर, कितना, एक सौ पचास मार्क्स। तो आपका केवल एक एग्जाम होगा, केवल एक पेपर होगा। उस पेपर में कितने क्वेश्चन आएंगे, डेढ़ सौ क्वेश्चन आएंगे, और डेढ़ सौ क्वेश्चन कितने नंबर के होने वाले, डेढ़ सौ मार्क्स के होने वाले हैं।
अभी जो सवाल पूछे जाएंगे, जो प्रीलिम्स में सवाल पूछे जाएंगे, आएंगे कहां से, सिलेबस में क्या कुछ है। तो देखो सिलेबस में क्या है, जनरल साइंस। जनरल साइंस मतलब छठी से दसवीं क्लास, सिक्स टू टेंथ क्लास तक की जो आपकी एनसीईआरटीज पढ़ते हैं हम, उसमें हम पढ़ते हैं हमारी फिजिक्स हो गई, हमारी केमिस्ट्री हो गई, बायो हो गई, ये बेसिकली उस पर आपसे सवाल पूछे जाएंगे। तो पहला टॉपिक क्या है, general science. General science important है। और जनरल साइंस की अगर मैं बात करता हूं कि भाई जनरल साइंस कहां से पढ़ी जाए, तो सबसे अच्छा है आप एनसीईआरटी पढ़ो। बेस्ट है कि आप जो है अपनी एनसीईआरटी पढ़ो। और इस एनसीईआरटी में भी नाइन्थ टेंथ की जो बुक है, नाइन्थ टेंथ की जो आपकी किताब है वो सबसे इंपॉर्टेंट हो जाती है। नाइन्थ टेंथ की किताब आपकी सबसे इंपॉर्टेंट हो जाती है। अगर इसके बाद मैं बात करता हूं, इसके बाद अगर मैं बात करता हूं कि भाई कौन सा वाला सब्जेक्ट पढ़ना है और कहां से पढ़ना है, तो देखो नेक्स्ट है आपका करंट अफेयर्स। अब करंट अफेयर्स तो आपको डेली न्यूज़पेपर फॉलो करना है और करंट अफेयर्स आपके कवर हो जाएंगे। तो करंट अफेयर्स जो है वो आ जाएंगे events of national and international importance, मतलब आपका करंट अफेयर्स। करंट अफेयर्स के लिए डेली न्यूज़पेपर पढ़ना है, आप डेली एक न्यूज़पेपर को फॉलो करो, आपके करंट अफेयर्स जो है वो कवर होते चले जाएंगे। ऐसे ही फिर आएगा history of Bihar and Indian history. अब बच्चे एक, एक बात ध्यान रखना, आप जिस भी स्टेट के एग्जाम में बैठते हो उसकी अपनी हिस्ट्री जो होती है, उसकी अपनी भौगोलिक स्थिति, ज्योग्राफी जो होती है, उस पर भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यहां हम BPSC एग्जाम की बात कर रहे हैं। हेलो प्रिंस जी, हेलो प्रीतम जी। बैच जो है ये आपका प्रीलिम्स का एग्जाम, मैं दोबारा रिपीट कर देता हूं, जो आपका प्रीलिम्स का एग्जाम है उसके लिए लेकर आए हैं। तेईस जनवरी को प्री होने वाला है। बहुत सारे बच्चे जो है उन्हें नहीं पता कहां से तैयारी शुरू की जाए, कैसे तैयारी शुरू की जाए, तो वही एक्सपर्ट गाइडेंस प्रोवाइड करने के लिए बैच लाया गया है प्रीलिम्स को ध्यान में रखते हुए। प्रिंस जी ले लिया है आपका नाम यार। History of Bihar and Indian history, Indian history की अगर मैं बात करता हूं तो आपकी एंशिएंट, मेडाइवल, मॉडर्न सारी हिस्ट्री आ जाएगी। ऐसे अगर मैं बात करता हूं हिस्ट्री ऑफ बिहार की, कि बिहार का अपना इतिहास जो रहा है उस पर आपसे सवाल पूछे जाएंगे। ऐसे ही आपकी ज्योग्राफी और ज्योग्राफी ऑफ बिहार। अब देखो भूगोल, भूगोल और बिहार की अपनी भौगोलिक स्थिति की, बिहार में किस किस प्रकार का मौसम देखने को मिलता है, कैसे पहाड़ देखने को मिलते हैं, पठार का इलाका कहां पर पड़ता है, कौन कौन सी नदियां हैं, इन सब पर आपसे सवाल पूछे जाएंगे। और फिर भारत की अपनी भौगोलिक स्थिति, उस पर सवाल पूछे जाएंगे। और आपकी फिजिकल ज्योग्राफी जो होती है उस पर भी आपसे सवाल पूछे जाएंगे। तो यहां पर वर्ल्ड ज्योग्राफी, इंडियन ज्योग्राफी और बिहार स्टेट की अपनी ज्योग्राफी, उस पर सवाल पूछे जाएंगे। अब पढ़ना कहां से है भाई, ये पूछा जाए कि पढ़ना कहां से है, यहां पर सवाल तो ये पूछ लेंगे पढ़े हम कहां से, तो बच्चे इसके लिए भी सबसे बढ़िया सोर्स होता है, सबसे बढ़िया सोर्स होता है आपके एनसीईआरटी। आप अपनी ग्यारहवीं और बारहवीं क्लास जो है, इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास जो है, उसकी एनसीईआरटीज अच्छे से कवर कर लो, आपके ज्योग्राफी के क्वेश्चन कवर हो जाएंगे। और स्पेसिफिकली बिहार की भौगोलिक स्थिति की अगर मैं बात करूं, जो हम क्लासेस चला रहे हैं, इन क्लासेस में हम बिहार स्पेशल भी बैच लेकर आएंगे आपके लिए, मतलब बिहार स्पेशल क्लासेस होंगी। इसी बैच में बिहार स्पेशल क्लासेस होंगी जहां पर बिहार के बारे में स्पेसिफिकली आपको पढ़ाया जाएगा। फिर है इंडियन पॉलिटी एंड इकोनॉमी, भारतीय पॉलिटी की बात की जा रही है, भारत में किस प्रकार की राजनीतिक व्यवस्था देखने को मिलती है, उस सब पर आपसे सवाल पूछे जाएंगे। इसको पढ़ने का सबसे बढ़िया सोर्स होता है बच्चे एम लक्ष्मीकांत। एम लक्ष्मीकांत ये किताब है, ये पॉलिटी के लिए बाइबल है, जितने पॉलिटी के सवाल आते हैं वो यहीं से आ जाते हैं। और इसे मैं कवर भी करा रहा हूं, अगर आप यूपीएससी अड्डा 24/7 चैनल पर जाएंगे तो आपको दिख जाएगा, वहां पर मेरी पॉलिटी और आईआर की सीरीज चल रही है, उसमें यही किताब जो है उसको मैं चैप्टर वाइज कवर करा रहा हूं। तो इंडियन पॉलिटी से सवाल पूछे जाएंगे, इकोनॉमी, इकोनॉमी भारतीय अर्थव्यवस्था और बिहार की अर्थव्यवस्था, इस पर सवाल पूछे जाएंगे। और इकोनॉमी को पढ़ने की सबसे बढ़िया सोर्स होती है ट्वेल्थ क्लास की आपकी एनसीईआरटी की बुक है, ट्वेल्थ क्लास की आपकी एनसीईआरटी की बुक है, इसमें मैक्रो इकोनॉमी पढ़नी है आपको, कौन सी वाली, मैक्रो इकोनॉमी पढ़नी है, वो हो जाएगा। उसके साथ साथ बिहार की बिहार की जो अर्थव्यवस्था है, इकोनॉमी है, इसमें क्या कुछ चेंज आया है, आजादी के बाद बिहार की अर्थव्यवस्था में क्या क्या परिवर्तन आए हैं, बदलाव आए हैं, उस पर सवाल पूछे जाएंगे। ऐसे ही Indian national movement and role of Bihar, Indian national movement basically modern history, modern history जो है वो आ जाती है। भारत की जो एक बहुत लंबे समय तक हमने स्वतंत्रता की लड़ाई लड़ी है, स्वतंत्रता संग्राम भारत में चला है, उस पर आपसे सवाल पूछे जाएंगे। और फिर है आपका जनरल मेंटल एबिलिटी। तो ये हो जाएगा आपका प्रीलिम्स का पूरा सिलेबस, और इस पूरे सिलेबस को हम अपने बैच में कवर कराने वाले हैं, इंक्लूडिंग बिहार स्पेशल, जो बिहार पर स्पेसिफिक क्वेश्चन पूछे जाते हैं, अलग से सवाल पूछे जाते हैं, उस पर हम आपको सारा कवरेज देने वाले हैं। अब बच्चों को यह होगा मन में कि भाई प्रीलिम्स में कितना स्कोर लाना चाहिए, कैसे हम एग्जाम क्लियर कर सकते हैं, मिनिमम कितना हमारा स्कोर होना चाहिए। तो देखो बच्चों, मिनिमम जो स्कोर जाता है ना वो लगभग लगभग अट्ठानवे नंबर के आसपास जाता है। हाँ, पिछले साल जो है वो चला गया था लगभग लगभग 108 नंबर, 108 नंबर चला गया था, लेकिन जो जाता है वो अट्ठानवे नंबर तक जाता है। तो आप ये मान के चलो कि लगभग लगभग ये मान के चलो 100 105 नंबर आपको स्कोर करने हैं, 100 105 के आसपास आपको स्कोर करना है, वो अच्छा स्कोर है, फिर आपका एग्जाम जो है प्रीलिम्स जो है वो क्लियर हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद आप आ जाते हो सेकंड स्टेज पर, उसके बाद आप आ जाते हो सेकंड स्टेज पर। दूसरी स्टेज आपकी मेंस की स्टेज है, और मेंस में आपके कितने एग्जाम होने वाले हैं, आपके चार एग्जाम होने वाले हैं, फोर एग्जाम, चार एग्जाम आपके होने वाले हैं। ठीक है, पहला जनरल हिंदी है, हिंदी का एग्जाम है, और उसके बाद आपके जीएस के पेपर है, दो जीएस के पेपर होते हैं, और फिर ऑप्शनल चुनना होता है, एक सब्जेक्ट आपको अलग से चुनना होता है जिसे हम नाम देते हैं हमारा ऑप्शनल सब्जेक्ट। तो आप इस ऑप्शनल सब्जेक्ट को चुन सकते हो, इसका एक पेपर आपका होगा। फिर मैं आपको याद दिला दूं, हमारा जो बैच है सिक्सटी सेवेंथ BPSC को टारगेट करता हुआ, ये प्रीलिम्स का जो एग्जाम आ रहा है आपका 23 जनवरी डी डे है, 23 जनवरी को BPSC प्रीलिम्स एग्जाम कंडक्ट होगा, उसी को टारगेट करते हुए ला रहे हैं। बैच कल से शुरू हो रहा है 10 नवंबर से। जो जो बच्चा एग्जाम क्लियर करना चाहता है, प्रीलिम्स क्लियर करना चाहता है, वो बैच में जल्द से जल्द एडमिशन ले सकता है। मैं आपको एक बार जल्दी से बैच खोल के दिखा देता हूं, बैच की सारी डिटेल्स।
एक बार बच्चे मैं आपको बैच दिखा देता हूं। देखो आपको करना क्या है, जो जो बच्चा बैच परचेज करना चाहता है उसे करना क्या है, आप जाइए गूगल पर, गूगल पर जाकर टाइप कीजिए अड्डा 24/7। क्या टाइप करना है, अड्डा 24/7, अड्डा की वेबसाइट आ जाएगी। आप वेबसाइट पर जाइए, वेबसाइट पर सबसे ऊपर ऑप्शन आता ऑल का, ऑल के ऑप्शन में जाना है और यहां पे क्या टाइप करना है, आपको टाइप करना है BPSC. क्या टाइप करना है बच्चे, आपको टाइप करना है BPSC, ठीक है। अब आप BPSC टाइप करेंगे तो यहां पर ये देखो ये आ गया twenty third sixty seventh BPSC जो 23 जनवरी को टारगेट कर रहा है, ये बैच आपको परचेज करना है। इसकी सारी डिटेल्स यहां दी गई हैं, हिंदी इंग्लिश दोनों में, बैच हिंदी इंग्लिश दोनों में आपके लिए अवेलेबल है, तो डरने वाली कोई बात नहीं है कि हिंदी वाले बच्चों को लगे कि भाई हमारा कैसे कवर होगा। हिंदी इंग्लिश दोनों में आपको क्लासेस मिलेंगी और जितना भी कंटेंट आपको दिया जाएगा, पीडीएफ पीपीटीज दी जाएंगी, वो सब आपको हिंदी में मिलेंगी, ठीक है। यहां पर मैंने आपको बता दिया 300 घंटे से ज्यादा की लाइव क्लासेस है और कौन कौन टीचर क्या पढ़ाने वाला है वो सारी डिटेल्स आपको यहां पर बच्चे मिल जाएंगे, ठीक है। तो डेमो लेक्चर्स लगे हुए हैं। अब अगर मैं कॉस्ट की बात करता हूं, वैसे तो आपको दस हजार रुपए का दिखाई देगा, लेकिन मैंने आपसे कहा था दस का पड़ेगा नहीं। क्यों? व्यू ऑफर में जाओ, यहां नीचे देखो व्यू ऑफर, व्यू ऑफर में जाओ। व्यू ऑफर में जब आप जाओगे वो आपसे मांगेगा आपका ईमेल आईडी, अपना ईमेल आईडी टाइप कर दो, जो भी आपका ईमेल आईडी है उसको टाइप कर दो जल्दी से। और ईमेल आईडी टाइप करने के बाद क्या होगा, वो आपसे पूछेगा कोई कूपन कोड है भैया तुम्हारे पास, तो बिल्कुल जी हमारे पास कूपन कोड है, और वो क्या है, वो है वाई तीन सौ पैंसठ, वाई थ्री सिक्सटी फाइव। अब आप देखो आपने इसे अप्लाई किया, अप्लाई करते ही हो गया जादू। जो बैच आपको दिख रहा था दस हजार रुपए का, वो दस हजार का पड़ा नहीं, कितने का हो गया आपका, केवल दो हजार तीन सौ रुपए का। दो हजार तीन सौ रुपए में आपकी पूरी प्रीलिम्स की तैयारी हो रही है, सारे सब्जेक्ट डेढ़ सौ के डेढ़ सौ सवाल कहां से आने वाले हैं वो सारा कुछ आपका कवर कराया जाएगा। लेकिन कब, जब आप कूपन कोड लगा लोगे वाई तीन सौ पैंसठ, तो वाई तीन सौ पैंसठ लगा लो, 77% का डिस्काउंट मिल जाएगा। बैच में जल्द से जल्द एडमिशन ले लो। जो जो बच्चा BPSC प्रीलिम्स क्लियर करना चाहता है, मेन स्टेज तक जाना चाहता है, उसी के लिए है ये टारगेट बैच। आपका पूरा कोर्स कवर कराया जाएगा, एग्जाम की डेट से पहले कवर होगा, सारे क्वेश्चन कहां से आने वाले हैं, सारे सब्जेक्ट आपके कवर हो जाएंगे। एक्सपर्ट गाइडेंस में वन टू वन इंटरेक्शन कर सकते हो टीचर से, सबसे बड़ी बात वन टू वन इंटरेक्शन करो, जो भी डाउट्स हैं क्लास में क्लियर कर लो। ये ध्यान रखना, कूपन कोड लगाना वाई तीन सौ पैंसठ, और कोई भी कोर्स परचेज करते हो, यही नहीं आप कोई भी बैच परचेज करते हो अड्डा की वेबसाइट से, कूपन कोड यूज कर लिया करो वाई तीन सौ पैंसठ, उससे क्या फायदा है, आपको 77% का डिस्काउंट मिल जाएगा। जैसे ये बैच जो दस हजार रुपए का था, ये दस का नहीं पड़ा, केवल दो हजार तीन सौ। क्यों? क्योंकि आपके पास कूपन कोड है वाई तीन सौ पैंसठ। तो बच्चों जल्दी जल्दी एडमिशन लो, आपसे कल से मुलाकात होती है, लाइव क्लासेस शुरू होने वाली है, कल से बैच शुरू हो रहा है हमारा दस नवंबर से, तो जल्दी जल्दी एडमिशन ले लो बैच में, और बैच में जल्दी एडमिशन ले लो और अपना एग्जाम जो है उसे क्लियर कर लो, अपना सिलेक्शन जो है उसे सुनिश्चित कर लो। तो आपसे मुलाकात होती है बच्चे बैच में। Thank you. Pritam ji, Pritam ji mains के लिए नहीं है, अभी प्रीलिम्स पे फोकस कर रहे हैं। देखो बच्चे, जो आपका आपका एग्जाम है ये स्टेजेस में होता है, तो पहली स्टेज, पहला चरण क्या है, यह है प्रीलिम्स। अगर इसे क्लियर कर लोगे तभी तो मेंस तक जाओगे ना, तो पहले इस पे फोकस करते हैं, उसके बाद मेंस की भी तैयारी कराएंगे, मेंस के लिए भी बैच लेकर आएंगे। ये वाला बैच जो है ये फोकस कर रहा है आपका प्रीलिम्स पे, ठीक है बच्चे। तो चलिए बैच में मुलाकात होती है आप लोगों से।
बच्चे लाडला बाबूजी आप क्या कहना चाह रहे हैं, गूगल पे या फिर प्ले स्टोर, दोनों पे होगा। बैच जो होगा आपका, बैच जो होगा ये हमारी ऐप पे चलेगा। जब आप एडमिशन ले लोगे ना तो आपको लॉगिन आईडी मिल जाएगी, आप उस ऐप के थ्रू बैच को एक्सेस कर पाओगे। तो बैच जो है वो अड्डा 24/7 की अपनी ऐप है, उस पर चलेगा, ठीक है।